जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है फोर्टीन फरवरी सोमवार, कल था थर्टीन रविवार। तो जानना है कि ये दो दिन के Current Affairs में क्या था। साइंस, टेक्नोलॉजी, एनवायरनमेंट के कुछ समाचार मुख्य थे। एक बात चलिए, E O S zero four satellite launch होने वाला, ये क्या? ये बात ऐसी है कि एक ज़माने में ये इसरो अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए Cartosat, ocean sat, resource sat, G sat, SCAT sat ऐसे Satellite लॉन्च करता था पृथ्वी का अवलोकन करने के लिए। फिर सोचा कि अलग-अलग नाम नहीं, एक कॉमन नेम फॉर्मेट रखते हैं, तो उसको कहा जाता है अर्थ ऑब्जर्वेशन Satellite यानी ई ओ एस। अब ऐसा चौथा Satellite छोड़ा जा रहा है तो E O S zero four. P S L V launch vehicle से इसे छोड़ा जाएगा। इसकी खास बात क्या है, इसे सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट में रखा जाएगा जो करीब 500 किलोमीटर धरती से दूर है। सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट का मतलब क्या? पोलर मतलब ध्रुव, north pole and south pole, उत्तर ध्रुव दक्षिण ध्रुव। तो ये ऐसे ऐसे घूमेगा ये Satellite, ऊपर से नीचे ऊपर से नीचे, लेकिन वो इस तरह से घूमेगा कि अगर सूर्य के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इसकी पोजीशन स्थिर ही दिखे। वो कैसे है वो पूरा एनिमेशन से देख सकते हैं, लेकिन हमको उसमें टाइम वेस्ट नहीं करना। सफिशिएंट टू नो ऐसी कुछ चीज़ है ये, और इसकी मदद से अर्थ का ऑब्जर्वेशन किया जाए, वो सब बात है। अब यही जो P S L V launch vehicle है जिससे ये E O S zero, E O S four satellite launch हो रहा है, उसी की मदद से एक INSPIREsat भी लॉन्च होने वाला, ये स्टूडेंट्स ने बनाया एक Satellite है। फिर जरा नक्शे में देखें, ये आर्कटिक, नीचे ग्रीनलैंड, फिर नॉर्वे का ये स्लवबर्ड नाम की ये कोई जगह दिखती है, उससे भी नीचे जाए स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे, आइसलैंड वगैरह। हाँ, तो चर्चा में क्यों आया? ये जो स्लवबर्ड है वहाँ पर ग्लोबल सीड वॉल्ट है। वॉल्ट मतलब तहखाना या तिजोरी, जहाँ पर ये बैंक के वॉल्ट में सब गहने, हीरे, मोती, पैसा रखा जाता है। तो सीड वॉल्ट में क्या रखते होंगे? फसल के सब बीज रखे जाते हैं। क्यों रखे जाते हैं? ताकि कुछ लड़ाई हो जाए, डिजीज़ हो जाए, कोई ज़ॉम्बी अटैक हो जाए और पूरी दुनिया में सब तबाह हो जाए, तो भी वहाँ पर सीड हो, उसको हम वापस लाके प्लांट कर सकें। चर्चा में क्यों आया? इस वॉल्ट को खोला जा रहा है, इसमें नए नए सब सीड्स रखने वाले हैं। फिर एग्रीकल्चर में क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर, लंबी चौड़ी कॉलम दी है यहाँ पर, नया वैसे कुछ नहीं। कुल मिलाकर बात यह है कि नए Budget में सब क्या-क्या प्रोविजन थे जो हम ऑलरेडी Budget के अलग लेक्चर में देख चुके हैं। और फिर चिंता जताई है कि ये सब वीट एंड राइस का प्रोक्योरमेंट किया जाता है और वो किसान ज़्यादा पैदा करते हैं, जिसके चलते सब यूरिया एंड सॉइल पॉल्यूशन वगैरह। तो नया तो कुछ है नहीं, already we have studied all that, so this is done. फिर कुछ बात है pollution, green house gas emission. तो भारत सरकार नाइट्रस ऑक्साइड एमिशन के आंकड़े दुनिया में नहीं दिखाता है, जो भी उसे ये U N F triple C और क्योटो और पेरिस डील के हिसाब से आंकड़े जारी करने चाहिए, लेकिन हम नाइट्रस ऑक्साइड एमिशन के आंकड़े नहीं दिखाते। कुछ साइंस में ऐसा पाया गया कि कंट्रोल्ड या इंटरमिटेंट फ्लडिंग, मतलब खेत में सिंचाई के लिए पानी जो डाला जाए और इंटरमिटेंट मतलब रुक रुक के जो नहर से पानी उसमें डाला जाए खेत में, तो उसकी मदद से मीथेन एमिशन कम हो जाता है, क्योंकि वो ज़मीन पे पानी बिछ गया और जो ज़मीन के अंदर से मीथेन उत्सर्जित होना चाहिए वो कम हो जाए। लेकिन फिर भी नाइट्रस ऑक्साइड का एमिशन होते रहता है, शायद इसलिए कि वो पानी के साथ यूरिया या कुछ रिएक्ट करता होगा और कुछ खेल हो, तो मतलब वो एमिट होता है और चिंता का विषय है वगैरह, यही सब चिकनी चुपड़ी बात है उसमें। फिर है हाइड्रोजन के प्रकार। एक होता है ग्रे हाइड्रोजन, मतलब नेचुरल गैस, प्राकृतिक गैस में सब प्रोसेस किया जाए तो नेचुरल गैस में क्या होगा, सी एच फोर मीथेन, तो उसमें से हाइड्रोजन एच टू अलग हो और कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो, लेकिन ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो फिर उसको एटमॉस्फेयर में छोड़ दिया जाए, अगर ऐसा होता है तो हाइड्रोजन जो हमने बनाया उसे हम कहेंगे ग्रे हाइड्रोजन। दूसरा होता है ब्लू हाइड्रोजन, उसमें करना तो वही है कि नेचुरल गैस पे प्रोसेस करो, तो प्राकृतिक गैस में मीथेन सी एच फोर उसका विघटन हो तो हाइड्रोजन मिले, कार्बन डाइऑक्साइड मिले, और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है लेकिन उसको एटमॉस्फेयर में रिलीज न होने दिया जाए, उसको स्टोर किया जाए, रीयूज़ किया जाए, कार्बन सिक्विस्ट्रेशन वगैरह ऐसा कुछ किया जाए, तो हम कहेंगे कि वो जो बना वो ग्रे हाइड्रोजन नहीं, उसे कहेंगे ब्लू हाइड्रोजन। तीसरा होता है Green हाइड्रोजन, वो ऐसा कि ये रिन्यूएबल एनर्जी की मदद से इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाए और पानी यानी एच टू ओ में से हाइड्रोजन अलग किया जाए, तो आप समझिए उसमें तो कार्बन डाइऑक्साइड एमिट होगा नहीं, तो ऐसा जो हाइड्रोजन बनाया गया उसे हम कहते हैं Green हाइड्रोजन। चर्चा में इसलिए आया कि ये जो ब्लू हाइड्रोजन है तो मुकेश अंबानी वाली रिलायंस कंपनी कहती है कि हम दुनिया का largest manufacturer of blue hydrogen बनने वाले हैं और उसकी मदद से ये सब व्हीकल चलाए जाए और सब एनर्जी का इस्तेमाल हो। फिर एक मुद्दा है Volcanic Thunderstorm. Thunderstorm मतलब आंधी, चक्रवात और बिजली गिरे ऐसा सब हो, तो ये देखिए ज्वालामुखी फटा और ये बिजली भी गिर रही है और ये आंधी आई हो ऐसा लगता है। Is it possible? तो जवाब है यस it is possible. अगर जो ज्वालामुखी है वो समंदर के एकदम करीब हो, जैसे कि इटाली में आप देखिए ये नीचे मेडिटेरेनियन सी, तो वहाँ एक माउंट एटना है, तो क्योंकि समंदर के करीब है तो वॉल्केनिक स्टॉर्म या Volcanic Thunderstorm भी आ सकता है, जैसा वहाँ पर देखा गया। फिर Economy के कुछ समाचार, अब उसमें लंबी चौड़ी बात ऐसी है, there is one national food security act, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून, वो गरीबों को एक रुपये, दो रुपये, तीन रुपये में गेहूं, चावल, जवार वो सब दिया जाए, ऐसा कानून ये एक चल रहा है। दूसरी एक योजना चलती है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, वो क्या होता है, गरीबों को पाँच लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाए। अब नीति आयोग ने ये पाया कि बहुत सारे लोअर मिडिल क्लास फैमिली उनको या तो फूड सिक्योरिटी एक्ट का तो लाभ मिलता है लेकिन हेल्थ इंश्योरेंस वाला लाभ नहीं मिल रहा है, तो what is the solution? उसके लिए आधार कार्ड नंबर सबका इंटीग्रेट किया जाए और फिर एक सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस यानी एस ई सी सी हुआ था, उसके साथ सबको क्रॉस वेरीफाई करे कि ओके ये आदमी गरीब है कि नहीं, इसको फूड सिक्योरिटी का लाभ मिल रहा है तो हेल्थ इंश्योरेंस क्यों नहीं मिल रहा है, और फिर उन सबको भी लाभ दिया जाए।
तो ये सब करने के लिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी यानी एनएचए, जो कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस चलाती है, उसने सब स्टेट गवर्नमेंट को बोला कि आप हमको लिस्ट दीजिए, फूड सिक्योरिटी एक्ट वाले बेनिफिशियरी का, सोशो इकोनॉमिक का सेंसस वालों का, आधार कार्ड का सब डेटा हमको दीजिए और हम ये सभी स्कीम का उसको लाभ मिले कोशिश करें। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट्स मना कर रही है, दे नहीं रही है। उनको क्यों ऐसा, राज्य सरकारों को डेटा साझा करने में क्या प्रॉब्लम है? एक तो आधार कार्ड की प्राइवेसी, क्या ऐसे ही एक से दूसरे ऑर्गेनाइजेशन में सब डेटा दे सकते हैं कि नहीं, ऐसे कानूनन बाधाएं। दूसरा, उनको डर लगता है कि ये सब डेटा मिलाकर केंद्र की बीजेपी सरकार अपने को जलील करेगी। <clears throat> फॉर एग्जाम्पल, ये 2021 का Economic Survey है, उसमें एक चैप्टर था पीएम जय एंड जय हो। उसमें बात सब ऐसी थी कि वेस्ट बंगाल ने प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस इंप्लीमेंट नहीं किया, जबकि उसके पड़ोसी राज्य असम, बिहार ने इंप्लीमेंट किया, तो वहाँ सब हेल्थ इंडिकेटर अच्छे हैं, पश्चिम बंगाल में हेल्थ इंडिकेटर अच्छे नहीं है। ऐसा सब जलील करने के लिए और उससे पॉलिटिक्स खेलने के लिए इस्तेमाल हो, इसलिए स्टेट गवर्नमेंट ये सब डेटा शेयर करने में मनाही करी। तो एक तरफ human resource development, health insurance, food security का भी मामला है, और साथ ही साथ फेडरलिज्म का भी मामला है, और तीसरा वो सब राइट्स इशू में आपकी डेटा प्राइवेसी का भी ये मामला है। फिर काउंटर साइक्लिक फिजल पॉलिसी, प्रतिचक्रीय राजकोषीय नीति, वो ऐसा कहता है कि Economy तेज़ी मंदी तेज़ी मंदी चलती रहे, तो जब भी मंदी चलती हो तो सरकार ने और पैसा खर्च करना चाहिए हाईवे, हॉस्पिटल, स्कूल बनाने के लिए, ताकि वहाँ पर ये स्टील, सीमेंट इंडस्ट्री, लोगों को रोज़गार मिले। और हमने आगे Budget वीडियो में देखा था कि कैसे नए Budget में करीब साढ़े सात लाख करोड़ रुपए कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए दिए जा रहे हैं। स्टेट गवर्नमेंट को केपेक्स लोन के नाम पर एक लाख करोड़ दिए जाएंगे पचास साल के लिए, और ब्याज मुक्त लोन होगा, without no need to pay interest rate. इसके अलावा अलग से एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जिसमें 111 लाख करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं, उसी को आगे बोला गया पीएम गति शक्ति है। तो ये सब देखते हुए तो मतलब कि जोरदार काम होने वाला है, लेकिन ऑपोजिशन पार्टी ये दलील दे रही है कि ये जितना पैसा कैपिटल एक्सपेंडिचर इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पे खर्च किया जा रहा है, असल में वो पैसा लाने के लिए यूनियन गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को जो ग्रांट इन एड के नाम पर पंचायती बॉडी, डिजास्टर मैनेजमेंट, वो सब के लिए पैसा देते थे, या subsidy for food, fertiliser, fuel, खाद्य subsidy, urea subsidy, fuel subsidy में पेट्रोल डीजल पे तो सब्सिडी नहीं है, लेकिन एलपीजी सिलेंडर पे जो मिलती है वो सब में मतलब कमी की गई। हमने आगे भी एक आध बार देखा था कि एलपीजी सिलेंडर पर जो पहल सब्सिडी मिलती थी वो भी काफ़ी टाइम से बंद है। तो वो सब करके ये पैसा बटोरा है और उसकी मदद से ये चलाया जा रहा है, लेकिन असल में सरकार ने गरीबों को पैसा देना चाहिए वगैरह वगैरह बातें। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर में ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और उसमें एयरलाइंस, तो इंटरलाइन पैक्ट, इंटरलाइन पैक्ट क्या होता है? मेरा हवाई जहाज बिगड़ गया तो मेरे मुसाफिरों को आपके विमान में बिठा देना, ऐसा जब रतन टाटा की एयर इंडिया और दूसरी एक एयर एशिया ने मिलकर ऐसा पैक्ट साइन किया, उसको कहा गया इंटरलाइन पैक्ट। अब हमको बिजनेस जनरल नॉलेज याद नहीं रखना कि एयर इंडिया ने साइन किया या विस्तारा ने साइन किया या इंडिगो ने, इंटरलाइन पैक्ट क्या था जान लिया।
कि एक का प्लेन बिगड़ जाए तो उसके पैसेंजर को दूसरे के प्लेन में, दूसरी कंपनी के प्लेन में बिठा दिया जाए। एलआईसी ने आईपीओ फाइल किया, भाई ये तो अब रोज़ का आता रहेगा, हम रोज़ पढ़ने नहीं बैठेंगे। आखिर जो फाइनल न्यूज़ आए उसकी तब देखेंगे। अपनी परीक्षा कल सुबह नहीं है, अपनी परीक्षा तीन महीने ग्यारह दिन बाद है। फिर एक कुछ नया बाईस हज़ार करोड़ का लोन फ्रॉड पाया गया, वो भी अब आरबीआई या सुप्रीम कोर्ट कुछ बोले फिर देखते हैं, अब इसे दिमाग खर्च नहीं करना है। फिर पॉलिटी के समाचार में यूनिफॉर्म सिविल कोड, उत्तराखंड के, पहले तो उत्तराखंड है किधर, ये लेह, जम्मू, हिमाचल प्रदेश, शिमला, उत्तराखंड, देहरादून, बाजू में हरियाणा, उत्तर प्रदेश, ये सब। हाँ, तो उत्तराखंड में सीएम का ये कहना है हमारी सरकार वापस चुन के आएगी तो समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब क्या है? ये सब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबके जो मैरिज, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस, शादी, तलाक, संपत्ति, वारिस, बच्चा गोद में लेना, ये सब जो कानून होते हैं पर्सनल लॉ, उसको एकीकृत किया जाए, सब पर एक समान कानून लगे। तो क्या ऐसा करना चाहिए? वैसे राज्य के पथ दर्शक सिद्धांत, directive principles of state policy, उसमें लिखा है कि ऐसा करना चाहिए, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट तो पूरी भारत के लिए ऐसा कर नहीं सकता, क्योंकि वो तो एक स्टेट के लिए कानून बना सकता है। दूसरा कि ये जो पर्सनल लॉज होते हैं, मतलब शादी ब्याह, तलाक, विरासत, बच्चा गोद लेने के कानून, वो कॉन्स्टिट्यूशन की सातवीं अनुसूची सेवन शेड्यूल में है और उसकी कॉन्करेंट लिस्ट, समवर्ती सूची में। कॉन्करेंट लिस्ट मतलब क्या? यूनियन पार्लियामेंट भी कानून बना सकता है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा भी कानून बना सकता है, लेकिन विधानसभा के कानून के ऊपर पार्लियामेंट के कानून को सर्वोपरि माना जाएगा। The parliament law will supersede the state laws. तो असल में तो यूनियन गवर्नमेंट ने ये सब करना होगा। काफ़ी टाइम पहले हमने पढ़ा था कि गोवा में पहले से ही यूनिफॉर्म सिविल कोड है और कुछ जज ने ये कहा था उसको स्टडी करो और भारत में लागू करो, लेकिन बात ऐसी है कि वहाँ हिंदू और मुस्लिम दोनों पर पोर्टुगीज़ के समय के जो कानून चलते थे वही चलते हैं। तो असल में ना वहाँ हिंदू ना वहाँ मुस्लिम, वहाँ अलग ही कुछ चल रहा है। उसकी कुछ खामियाँ थी, वो आगे एक वीडियो में हमने देखा था। तो मतलब ये सब करने में दिक्कतें आएंगी। उसी तरह नॉर्थ ईस्ट के कुछ स्टेट है, तो वहाँ पर हमने आगे पढ़ा था कि कैसे वो जो छोटी बेटी है उसे परिवार की सारी संपत्ति उसके हाथ में आती है और जो बड़ी बेटी है या दूसरे उसके भाई हैं उसको प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं मिले, ऐसे कुछ नियम होते थे या हैं। तो उनको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है कि वो उनकी ऑटोनॉमस हिल काउंसिल और वो सब नियम बनाए। नॉर्थ इंडिया में हिंदू परिवार अपने क्लोज फैमिली में शादी नहीं करते, लेकिन दक्षिण भारत में ऐसा होता है कि जहाँ पर The marriage among close relative is prohibited in north but among the it is considered auspicious in south. मतलब वो चचेरे भाई बहन वगैरह की जो शादी वो ऐसा वहाँ पर होता है साउथ इंडिया में, हिंदुओं में। तो ये सब देखते हुए कि कॉमन सिविल कोड बनाया जाए और सब पर एक प्रकार के नियम लागू हो तो वो मुश्किल है। और भी इसमें मुद्दे जुड़ सकते हैं, वो आप पॉलिटी वगैरह में देख लेना। फिर फेडरलिज्म में एक और मुद्दा चला है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का जो बंटवारा हुआ था उसका 2014 का कानून किधर है? यह आंध्र प्रदेश, पड़ोसी राज्य कौन से हैं? उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, नीचे टच करता है तमिलनाडु। और तेलंगाना को छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। हाँ, तो दोनों का बंटवारा और अभी कुछ मामले फिर भी बाकी है कि पावर प्लांट होगा तो उसमें से किसको कितनी बिजली मिले, दोनों का कंबाइंड पैसा सरकार के पास जो था किसको कितना मिले, कुछ एक सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने की बात थी। ये सब करने के लिए एक नई पैनल होम मिनिस्ट्री बनाने जा रही है। अब वो कुछ आएगा बड़ा तो हम देखेंगे। फिर मामला चल रहा है एथिक्स और उसमें पुलिस एथिक्स। कुल मिलाकर बात ऐसी है, ये एंटी टेररिस्ट स्क्वाड एटीएस, तो महाराष्ट्र एटीएस में जो पुलिस ऑफिसर नौकरी करते हैं उनको 25% एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है कंपेयर टू कोई ऑर्डिनरी थाने में वो नौकरी करे, लेकिन फिर भी पुलिस ऑफिसर वहाँ ट्रांसफ़र नहीं चाहते। उसके अलग अलग कारण है कि पहला कि जो ज़्यादा सीरियस बड़े बड़े हाई प्रोफाइल केस हो वो तो एनआईए को ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं, इसलिए अगर किसी पुलिस ऑफिसर को कि मैं मेहनत करके केस सॉल्व करूँगा मुझे मेडल मिलेगा, अप्रिसिएशन मिलेगा, मीडिया में नाम आएगा, तो वो होने से रहा। दूसरा, यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच जो तनाव चलता है महाराष्ट्र में, वो याद करो, वो मुकेश अंबानी की घर के आगे एक बॉम्ब वाली गाड़ी रखी थी, बिटकॉइन रैंसम में मांगा था, फिर उस केस में उनके होम मिनिस्टर भी सब कंट्रोवर्सी में पुलिस कमिश्नर ऑफ मुंबई उसको भी भागना पड़ा। तो बाकी सब ऑफिसर को डर लगता है कि हम एटीएस में जाएंगे, ये स्टेट गवर्नमेंट हमसे कोई गलत काम करवाना चाहे, ऊपर से यूनियन वाले एनआईए में हमको पकड़वा देंगे तो वांदे हो जाएंगे। ऐसा पहले भी एक माहौल चलता था जब गुजरात एटीएस में जो कुछ पुलिस ऑफिसर्स थे उनको वो इशरत सोहराबुद्दीन केस के बाद जेल भेजा गया था, इंक्लूडिंग सम आईपीएस ऑफिसर्स। तो उसके बाद बाकी ऑफिसर की ये एटीएस में नौकरी करने में मज़ा नहीं है। अब आप सोचिए, वैसे तो डीजीपी या होम मिनिस्टर किसी भी पुलिस ऑफिसर का ट्रांसफ़र करके ज़बरदस्ती उसको बोल सकते हैं कि तुमने एटीएस में नौकरी करनी है, लेकिन फिर वो मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि वो दिल लगाकर काम नहीं करेगा या छुट्टी पे चला जाएगा या जैसे थे, तो then it will not work. इसलिए जिसको सच में दिल लगा के काम करना है उसे वहाँ पर रखना चाहिए। तो महाराष्ट्र डीजीपी ने काफ़ी कोशिश की लेकिन कोई आगे नहीं आया, तो उसने अपने फेसबुक पोस्ट में ये डाला है कि I am addressing all the police officers, जिसको भी ये ट्रांसफ़र लेना है मुझे फेसबुक पोस्ट पे आप कमेंट करो और मैं आपको कांटेक्ट करूँगा।
तो इसमें गौर करने की चीज़ें क्या है? पहला ये है कि कोई ऑर्गेनाइजेशन इतनी नेगेटिविटी में क्यों आ जाए कि कोई वहाँ नौकरी नहीं करना चाहता। इसलिए हमेशा डीजीपी होम मिनिस्टर ने कोशिश करनी चाहिए कि ये फेक एनकाउंटर, करप्शन वगैरह के चलते बहुत नेगेटिविटी जनरेट ना हो किसी एक खास विभाग या शाखा के अंदर। दूसरा कि अगर आप डीजीपी होते तो क्या करते? क्या आप भी ट्विटर पे या फेसबुक पे ऐसा पोस्ट डालते? वैसे डाल तो सकते हैं, लेकिन उसके चलते एक प्रकार से आप ही मजाक का पात्र हो जाते हैं, क्योंकि बाकी स्टेट के जो होंगे डीजीपी वगैरह की, देखो तुमको तो कोई मिल भी नहीं, तुमको स्टेट चलाना नहीं आता है। So to maintain even the prestige and reputation, is it a right thing कि आप फेसबुक पे ऐसा रोना धोना करें कि कोई मिल नहीं रहा है मुझे इधर नौकरी करने के लिए। और तीसरा, डीजीपी है तो वो तो लेटर लिख के भी अपने सारे ऑफिसर्स को बोल सकता था, तो फेसबुक पे ये करने की क्या ज़रूरत वगैरह वगैरह। तो देखने के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। फिर एक मामला चल रहा है ये कॉरपोरेट गवर्नेंस। ये जो लेडी है चित्रा रामकृष्णा, एक ज़माने में ये तो Forbes woman of the year और बहुत सब उसको प्रशंसा और अवार्ड मिलते थे, क्योंकि ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है एनएसई। सब्जी बाज़ार में क्या होता है, लोग फ्रूट वेजिटेबल सेल करते हैं, सामने लोग खरीदने आते हैं, तो स्टॉक एक्सचेंज में क्या होता है, कुछ लोग शेयर्स खरीदते हैं, कुछ बेचते हैं, ऐसा ही सेकेंडरी मार्केट है। एक बड़ा, बहुत बड़ा है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई, जो फेमस है अपने सेंसेक्स नाम के इंडिकेटर के लिए, और दूसरा ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई, जो मशहूर है अपने निफ्टी नाम के इंडिकेटर के लिए। हाँ, तो ये मैडम एनएसई की सीईओ थी। कंट्रोवर्सी ऐसी है कि पता चला कोई एक योगी थे, कौन वो योगी थे नहीं पता, लेकिन वो उसी को पूछ पूछ के काम करती थी। तो मान लीजिए इसको ऑफिस में पाँच दिन आना हो तो वो नहीं, मुझे योगी बाबा ने कहा है कि सिर्फ तीन दिन ही आना है तो मैं नहीं आऊँगी। और उसी तरह ये एनएसई के अंदर जो भी सब शेयर मार्केट की सीक्रेट चीज़ें होंगी वो सारा वो कॉन्फिडेंशियल डिटेल भी उस योगी को लीक कर देती थी। रिगयाज रुसमा एटा ऐसा इसका आईडी था, उस पर वो भेजती थी। अब या तो सोचिए दो मामले हो सकते हैं, ये इसको इतनी अंधश्रद्धा थी कि हर चीज़ वो योगी को पूछती थी, या फिर कि असल में वो योगी कोई योगी था ही नहीं, वो कोई बड़ा शेयर बाजार का हर्षद मेहता टाइप का दो नंबर का आदमी था जिसको ये इन्फॉर्मेशन लीक करती थी और उस हिसाब से वो शेयर बाजार में सब घोटाले करवाता था। आइदर वे सेबी ने इसको बैन कर दिया कि अब से ये स्टॉक मार्केट में आ, कोई खरीद बिक्री नहीं कर सकती। फिर एक मामला चल रहा है सेंसोडाइन, डेंटिस्ट का सुझाया नंबर वन ब्रांड। असल में भारत के डेंटिस्ट ऐसा बोल ही नहीं सकते, क्योंकि भारतीय दंत चिकित्सक उसके ऊपर उनके जो कोड ऑफ एथिक्स है, डेंटिस्ट कोड ऑफ एथिक्स 2014, उसमें ये लिखा है कि डेंटिस्ट जो भारत में प्रैक्टिस कर रहे हैं वो उन्होंने कोई भी डेंटल प्रोडक्ट का पब्लिक एडवर्टाइजमेंट करना नहीं है।
तो ये कंपनी है ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन, वो सब दवाई और टूथपेस्ट बनाती है। तो उसने ये सोचा कि इसको कैसे अंडू मैं करूँ, या ये कानून से मैं बाहर घूम के कुछ खेल कर सकता हूँ कि नहीं। तो वो ऐसा करेगा कि ये ब्रिटेन या यूरोप के जो डॉक्टर्स हैं उनके द्वारा एडवर्टाइजमेंट शूट कराएगा और भारत में दिखाएगा कि हाँ ये डेंटिस्ट का सुझाव नंबर वन ब्रांड। तो फिर इस पर कुछ बोला गया कि ये ऐड बंद करो वरना सजा होगी वगैरह। फिर हमने कल परसों देखा था कि जो डॉक्टर ग्रेजुएट होते हैं तो हिपोक्रेटिक ओथ लेनी होती है नैतिकता की, उसकी जगह चरक शपथ दिलवाई जाए ऐसी बात। अब वही चीज़ पढ़ी थी, इसमें कुछ और नए फैक्चुअल जनरल नॉलेज डालें आज से, वो देख लेना। कुल मिलाकर बात ऐसी है कि हिपोक्रेट्स के सामने चरक उससे भी पुराने थे और उन्होंने पहले सब किताबें लिखी थी, और दोनों ही जगह एथिक्स के नाम पर क्या लिखा होगा, मतलब जो शपथ लेनी है मेडिकल ओथ, उसमें क्या होगा, कंपेशन फॉर द पेशेंट, मरीज़ के प्रति अनुकंपा हो, उसकी मेडिकल प्राइवेसी को गुप्त रखा जाए, दूसरे लोगों को बता नहीं जाए इसको क्या प्रॉब्लम है वगैरह वगैरह। इंटरनेशनल रिलेशन में वही एक तो यूक्रेन का चल रहा है, दूसरा ये जयशंकर ऑस्ट्रेलिया गए थे अपने फॉरेन मिनिस्टर, तो वहाँ वो सब चाइना के बारे में स्टेटमेंट देते हैं कि उसने वो सब ज़मीन में उल्लंघन किया वगैरह। हम पढ़ने नहीं बैठेंगे फॉर अ सिंपल रीजन, ये भारत चीन के लिए जितना जाने लायक ऑलरेडी पिछले इतने महीनों में बहुत सारा मुद्दा हमने जमा कर लिया है for writing the mains answers, और अब प्रीलिम करी हुई है तीन महीने ग्यारह दिन, तो बहुत दिमाग खर्च करना नहीं है सब इंटरनेशनल रिलेशन में। पर्सन इन न्यूज़ में इंडस्ट्रियलिस्ट राहुल बजाज, जो बजाज स्कूटर के मालिक थे, उनका देहांत हुआ। फिर जीपीएससी के कुछ समाचार। इसके अलावा और क्या, कुछ दिनों पहले हमने ये पढ़ा था कि 1972 में प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने ये सब अमर जवान ज्योति 1971 के वॉर के शहीदों की याद में बनाई थी। किधर बनाई थी? इंडिया गेट के कैनोपी यानी छतरी के नीचे। फिर इसको हटाकर नेशनल वॉर मेमोरियल के साथ मर्ज किया जाए अमर जवान ज्योति को, और यहाँ पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगाई जाएगी। पहले किंग वो जॉर्ज पंचम की मूर्ति थी वगैरह वगैरह। तो इसमें से ये सोमवार वाली टेस्ट में मैंने प्रश्न पूछा था, find correct statement about Amar Jawan Jyoti. पहला, it is located at Gateway of India, गलत। इंडिया गेट और गेटवे ऑफ इंडिया दो अलग अलग इमारतें हैं, और ये 1971 के शहीदों की याद में बना है, वो तो सही है। तो मतलब only second statement is correct. 48% लोगों के इसमें करेक्ट हुए, करीब 5800 लोगों ने ये एग्जाम दी थी, तो मतलब 52% के तुक्के गलत हो गए। तो समझना क्या है भाई, ध्यान से पढ़ो, गेटवे ऑफ इंडिया है या इंडिया गेट है, एक मुंबई में है या दिल्ली में है, सब देखिए आप। फिर यमन नेगेटिव न्यूज़ में क्यों था, उसके वो हाउथी रेबल्स बागी या विद्रोही, वो ड्रोन की मदद से एक बार सऊदी अरब में भी ऑयल कंपनी पे अटैक किया था, फिर यूएई में भी अटैक किया। तो ये यमन है, पड़ोसी देश कौन से हैं? सऊदी अरब है, ओमान है। यूएई तो काफ़ी दूर है Green कलर का, कतर और भी दूर है ब्लू कलर का, कुवैत और भी दूर है इधर ये। हाँ तो इधर से नक्शे का सिंपल प्रश्न था, कौन से देश यमन के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं? सऊदी अरब, यूएई, ओमान। तो सऊदी अरब एंड ओमान, यूएई तो काफ़ी दूर है, तो मतलब only one and three is correct. क्या पूरी दुनिया के सारे नक्शे और सारे नदी नाले पर्वत पहाड़ी पता होनी चाहिए? Not required, लेकिन आप पाएंगे कि पुराने पेपर्स में ये जो मिडल ईस्ट वाला मैप है ये काफ़ी बार UPSC का फेवरेट रहा है। खासकर ये सीरिया और इसराइल और इसमें कौन सा किसको बॉर्डर करता है, इधर कौन सा किसको बॉर्डर करता है, पता होना चाहिए। हाँ तो ऐसे पाँच हज़ार आठ सौ से ज़्यादा लोगों ने एग्ज़ाम दी थी, मैंने भी दी, लेकिन मैंने कोई आंसर टिक नहीं किया, फिर भी मेरे सेवन परसेंटाइल है। इसका मतलब क्या, कुछ लोग मुझसे भी ज़्यादा गिरे हुए हैं कि नेगेटिव में स्कोर होगा, तो मेरा ज़ीरो स्कोर सेवन परसेंटाइल मुझे दिलवाता है। ये और क्या क्या गलती की, इनमें से कौन सी चीज़ें इंडियन पीनल कोड में क्रिमिनल एक्ट फौजदारी अपराध नहीं माना जाता? कंसेंसुअल होमोसेक्सुअलिटी, आपसी सहमति से बनाए समलैंगिक रिश्ते, तो वो तो वो सब हटाया था सुप्रीम कोर्ट ने, तो वो अब क्रिमिनल एक्ट नहीं है। एडल्ट्री, व्यभिचार मतलब शादीशुदा और दूसरे के साथ रिश्ते, वो भी एक ज़माने में था क्राइम, लेकिन उसको भी काफ़ी साल पहले एक जजमेंट में हटा दिया, तो वो भी अब से क्राइम नहीं है। मैरिटल रेप, वो हमने पढ़ा था, दिल्ली हाई कोर्ट में केस चला, लेकिन अभी के लिए तो वो भी अपराध नहीं माना जाता। तो यानी कि which of this are not criminal act, तो जवाब है all of the above are not criminal act, मतलब तीनों के तीनों क्रिमिनल एक्ट नहीं है। फिफ्टी परसेंट लोगों के सही हुए, मतलब इसमें आधे स्टूडेंट्स के जवाब गलत हो गए, तुक्के गलत हो गए, ध्यान रखिए। फिर ये अल्टीमीटर, ये नेगेटिव न्यूज़ में क्यों आया था? वो फाइव जी टेक्नोलॉजी के साथ उसका सब रेडिएशन में या माइक्रो उसके वेवलेंथ में कुछ इंटरफियरेंस आएगा, प्लेन गिर जाएगा। ये अल्टीमीटर हमने पढ़ा था, एयरक्राफ्ट से स्पेसक्राफ्ट, मिसाइल सब जगह यूज़ करते हैं, उसकी मदद से अल्टीट्यूड और डिस्टेंस नापने के लिए उपयोगी है। हाँ तो किस में यूज़ करते हैं? जवाब है all of the above. Sixty three percent ने करेक्ट किया, थर्टी सेवन के तुक्के गलत। त्रिकोमाली ऑयल फार्म, वो किसके लिए? वहाँ पर टैंकर में सब ऑयल स्टोर किया जाए और भारत के जहाज आते हैं उसमें डीजल भरने के लिए काम लगे। तो Trincomalee nearest Sri Lankan port from Chennai, ये भी सही है। और Chennai China is developing ship refuelling port, नहीं भारत डेवलप कर रहा है, तो मतलब only first statement is correct, forty one percent he correct कर पाए। अब ये वाली टेस्ट में जिन जिन के बीस क्वेश्चन थे टाइम्स टू मार्क्स, मतलब चालीस मार्क्स में जिन जिन के अट्ठाईस या उससे ज़्यादा है उन सबको बताइए, जैसे रुचिका की, कुणाल, सौरभ, राजू, सौरभ, दिव्या, उत्कर्ष, विपुल, संजू, अंकित, सुजय, राहुल, शुभम, कार्तिक, अभिषेक, विजय, सुमित, गौरव, पवन, गोपाल, साई, मोहित, दीपंकर, अर्जुन, सत्यवत, आदित्य, इनके 256 रैंक और इसके ऊपर भी जिनके हुए उन सबको बधाई। टॉप टेन में कौन थे? सिद्धार्थ, प्रशांत, Mrunal, ये टॉप थ्री में। ओम प्रकाश, दर्शील, अरुणांशु, करण, आकाश, शशांक, हर्षित, ये टॉप दस में।
तो ये सब लोग और इनके अलावा भी जिन जिनके अच्छे स्कोर आए इन सबको बताइए। फरवरी वीक वन वाली क्विज थी। अभी वीक टू वाली जो आज सोमवार है रात आठ बजे होगी। गेट रेडी फॉर दैट. बीस क्वेश्चन होंगे, बीस मिनट में सॉल्व करने। इसके अलावा तो ये सोमवार की बात, गुरुवार Thursday रात नौ बजे ये Win twenty two series और उसके Economy अपडेट्स के लिए मेरा नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है। तो ये सब के रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal.org and see you next time.